हेलो एब्रिवन वेल्कम टू माई यूटूब चैनल आज आप लोगों के साथ मैं इस डिजाइन का वीडियो शेयर करने वाली हूं यह देखिया हमारा डिजाइन यह हमारा डेजाइन पांच पांच फंदों में बना है यह राइड साइड से है और यह बैक साइड से हमारा ऐसा दिखेगा अब यह देखें नीचे हमने यहाँ पर चार सलाई सीधा सीधा बुन लिया था आप चाहें तो यहां बार्डर बना सकते हैं बार्डर बनाने के बाद फिर यहां से डिजाइन बनाना स्टार्ट करेंगे इसे आप लेडिज, जैकेट, बेबी स्वेटर, जेंड स्वेटर किसी भी प्रजेक्ट में अपलाई करेंगे, बनने के बाद बहुत ही ब्यूटिफुल लगेगा, बनाने में बहुत ही इजी है, बनने के बाद नहीं ब्यूटिफुल लगता है, चलिए मैं आपको इसे बनान इस्ठी चॉला रहेगा, और एक पीछे यहां इस्टी चॉला, बीच में हमारी चार डिजाइन बनेंगी, पाच-पाच फंदों में, और यहांने नीचे चार सलाई सीधा-सीधा बुल लिया, हम यहां से अपना डिजाइन वाला स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट रो हमारा उल पूरी सलाई हम कम्प्लीट कर लें, सिकेंड रो हमारी सीधी पूरी बुनेंगे, बैक साइड से हम पूरा सीधा बुनेंगे, पूरी सलाई हम सीधा बुनके कम्प्लीट करेंगे, सिकेंड रो पूरी सलाई हम बैक साइड से सीधा बुनके कम्प्लीट करेंगे, राइड साइड से, फिर हम थर्ड रो पूरा उल्टा बुनेंगे, थर्ड रो पूरा बुनके उल्टा कम्प्लीट कर लेंगे, थर्ड रो पूरा पूरा कम्प्लीट होगे, अब हम यहाँ पर फूर्थ रो बनाएंगे, फूर्थ रो भी पूरा हमें सीधा बुनके कम्प्लीट करना है, पूरा सीधा बुनके कम्प्लीट कर लेंगे, फूर्थ रो हमारा पूरा बनके कम्प्लीट हो गया है, अब यहाँ पर फिफ्थ रो पर हम बिजाइन बनाएंगे, जो हमने फंदा सिलिप किया था, उसे सिलिप करेंगे, पहला फंदा, दो फंदा छोड़के, तीसरे फंदे के बीद दो फंदा इधर छोड़के, और तीन फंदा इधर छोड़के, इसी की नीचे हमें, जहां से हमने यह उल्टा सीधा बनाना स्टार्ट किया, यह दिखें बैक साइड से यहां से एक दूर तीन चार चार सलाईयों के नीचे से हमें उठाना है पीछे से डालके यहां पर हमें एक फंदा निकाल लेना है फिर हम धागा आगे करेंगे एक दो दो फंदा हम उल्टा बुनेंगे फिर धागा पीछे करेंगे फिर उसी में एक बार और हम निकालेंगे एक फंदा दो फिर धागा आगे करेंगे फिर तीन पंदा उल्टा बुनेंगे फिर धागा पीछे करेंगे फिर इसी में एक फंदा और निकालेंगे यह देखिए एक डिजाइन हमारा बन गया है अब फिर हम वैसे ही रिपीट करते जाएंगे जैसे हमने यहां पर रिपीट किया है दो फंदा छोड़के इसी के बीच से चार्चलाई छोड़के जो हमने बुना है उसके नीचे से यह हमको एक फंदा निकाल लेना है फिर धागा आगे करना है पिर दो फंदा हम उल्टा बुनेंगे फिर धागा पीछे करेंगे फिर इसी में हम एक फंदा सीथा निकाल लेंगे फिर धागा आगे करेंगे तीन फंदा हम उल्टा भुनेंगे फिर धागा पीछे करेंगे फिर उसी में एक पंदा और निकालना है तीन फंदा निकाल लेंगे देखें यह हमारा डिजाइन दो डिजाइन कंप्लीट हो गया बनके धागा आगे करेंगे स्वारी दो फंदा छोड़के पिर यहां से नीचे से हमने जो शीधा भूना था यहां से हमें निकालना है चोथी सलाई से एक फंदा निकालके धागा आगे करेंगे एक दो दो फंदा हम उल्टा भूनेंगे धागा पीछे करेंगे फिर उसी से है फिर वहीं से हमें एक फंदा और निकालना है फिर धागा आगे करेंगे फिर तीन फंदा हम उल्टा बुनेंगे फिर धागा पीछे करेंगे फिर वहीं से हमें एक फंदा और निकालना है एक ही जगा से हमें तीन फंदा निकालना है पांस फंदे गुन्ने हैं फिर दो फंदा छोड़के यहां बीच से हम चोथी सलाई की नीचे से निकालेंगे ये देखिए है हमारा अब धागा आगी करेंगे दो फंदा हम उल्टा पुनेंगे फिर धागा पीछे करेंगे फिर इसी में से एक और निकालेंगे एक फंदा दो हो गया फिर धागा आगे करेंगे तीन फंदा उल्टा पुनेंगे फिर एक फंदा निकालेंगे फिफ्ट रो हमारा पूरा हो गया अब हम बाइक साइट से सिक्स रो बुनेंगे पहला फंदा हम सिलीप करेंगे उसके बाद यह देखें यहाँ पे हमने जो बुना था इदर से निकाला था फंदा इसी फंदे में यह वाला फंदा लेंगे जो हमने निकाला था और एक उल्टा वाला लेंगे इदो ने साथ मिले के हमें एक साथ बुन लेना है सीधा ही बुनेंगे बैक साइड से फिर ये वाला एक फंदा इसको अकेले एक फंदा बुनना है फिर ये बीच वाला फंदा जो है इसको हम और एक जो हमने फंदा उठाया था नीचे से दो फंदा मिला के इसको दो का एक करना है फिर एक फंदा सिधा बुनना है फिर वैसे हमें करना है जो हमने एक फंदा निकाला हुआ है और एक फंदा उल्टा वाला दोने साथ में लेकर सिधा इसे बुलने ना है ऐसे ही हमारा पूरा सलाई रिपीट होता जाएगा देखे यहां दो का एक करेंगे पिर यहां पर हम दो का एक करेंगे एक फंदा अकेले बुनेंगे पिर यहां पर दो का एक करेंगे पिर यहां पर एक फंदा एक ही बुनना है सीधा पिर यहां पर हम दो का एक करेंगे कि यह देखिए वारा पूरा सलाई कम्प्लीट हो गया है बनके अब हम राइट साइड से अब हम सीधा बुनेंगे यह देखिए हमारा डिजाइन बनके कम्प्लीट हो गया है इसके बाद हमें एक सलाई सीधा बुनेंगे इसके बाद फिर हम अपना डिजाइन दूसरा वाला डिजाइन फिर से बनाना शुरू करेंगे जाइन फिर से ने करेंगे भी अपना इसा ड्रफित क्रेवत जाइन फिर बनके करेंगे बनके करेंगे लाइन दूसुरू इसकार तूस्त, विर हम धिर कॉक्वर यह देखी लेकिए हमारा डिज़ाइद बनने के बात कितना प्यारा लग रहा है तो उसके पाद जैसे हमने नीचे से श्ठाट किया है वैसे फिर हम यहां से दूसरा डिज़ाइद बनाना है start करें हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सबस्क्राइब करें, बेल आइकन को परिस करें ताके आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलें